प्लीज माँ, मेरे साथ ऐसा अन्याय मत करो। मैं अभी पढ़ाई करना चाहती हूँ, मैं ये शादी नहीं करूँगी।
शादी तो तेरी होकर रहेगी और अब मैं भी देखती हूँ कि तू कैसे ये शादी नहीं करती है।
माँ, कम से कम उस कौवे की उम्र तो देखो, वो मुझसे कितना बड़ा है।
अरे उम्र को मत देख, बहुत पैसे वाला दामाद ढूंढा है मैंने तेरे लिए। अब तुझ जैसी मनहूस के लिए कोई राजकुमार तो मिलने से रहा, इसलिए मेरी मान और चुपचाप इस शादी के लिए हाँ कह दे और मेरे सिर से अपना यह बोझ हटा। पैदा होते ही अपनी माँ को खा गई, फिर बाप को खा गई, अब क्या मुझे मार कर दम लेगी? देख टुनटुनी, जो भी मैं कर रही हूँ तेरी भलाई के लिए कर रही हूँ। अब जल्दी से तैयार होकर बाहर आ जा, सब बाहर तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं।
माँ, एक बार फिर सोच लो, मैं आपकी सारी बात मानूँगी, आप जो कहोगी वो करूँगी, सारी उम्र आपकी सेवा करूँगी।
लेकिन टुनटुनी की Sauteli maa टूनी उसकी एक नहीं सुनती। भोली टुनटुनी रोते हुए से ही अपनी किस्मत का लिखा मानकर अपनी Sauteli maa की चालाकी से किए रिश्ते को हाँ कर देती है और बुजुर्ग कौवे से शादी कर लेती है। दरअसल टुनटुनी की Sauteli maa टूनी बहुत लालची किस्म की चिड़िया थी और सच तो ये था कि वो आज टुनटुनी की शादी नहीं बल्कि उसका सौदा करने जा रही थी, जिसके बदले टूनी को एक लाख रुपया मिला था। टुनटुनी जब शादी करके अपने ससुराल आती है तब उसका पति कड़कनाथ सेठ उससे कहता है,
देखो टुनटुनी, मेरी पहले से ही शादी हो गई है। यह मेरी धर्म पत्नी सुंदरी है।
क्या फिर आपने मुझसे शादी करके मेरी जिंदगी क्यों बर्बाद कर दी? आखिर आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया?
शादी? अरे पागल, वो तो मेरे पति ने तुम्हारे साथ शादी का ढोंग किया है, वो भी तुम्हारी Sauteli maa के कहने पर। कान खोलकर सुन ले, तेरी कोई शादी वादी नहीं हुई है, तेरा सौदा हुआ है सौदा, और वो बल्कि तेरी Sauteli maa ने ही किया है तुझे बेचकर, और इसके लिए हमने उन्हें पूरे एक लाख रुपए दिए हैं।
माँ, माँ मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती है? नहीं, तुम झूठ बोल रही हो।
देख, वो सब तो मुझे पता नहीं, लेकिन हाँ, आज से तू इस घर की नौकरानी है, नौकरानी, समझी? हमारे पास धन दौलत तो बहुत है, लेकिन हमारी कोई संतान नहीं है, इसलिए जब तक तुमसे हमारा एक बच्चा नहीं हो जाता तब तक तुम यहाँ हमारे साथ ही रहोगी। उसके बाद तुम्हारी जगह घर के बाहर तबेले में रहेगी, समझी?
आप लोगों को ये सब करते और कहते हुए जरा से भी शर्म नहीं आती क्या? अरे आपको मेरी जिंदगी के साथ खेलने का हक किसने दिया? आप भला मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं?
उस दिन से ऐसे ही टुनटुनी की ज़िंदगी मुश्किलों से कट रही थी। एक साल के बाद टुनटुनी ने एक बेटे को जन्म दिया। उस बच्चे को सुंदरी ने टुनटुनी से छीनकर अपनी गोद में ले लिया।
देख टुनटुनी, अब से तेरा काम इस घर में खत्म हो गया है और अब से ये बच्चा मेरा है। और खबरदार, इस बारे में किसी को भी कुछ भी बताया तो अब से तू घर के पीछे गाय के तबेले में रहेगी, समझी?
नहीं, ऐसा मत करो, मुझे मेरे बच्चे से दूर मत करो। ये मेरा बच्चा है और मुझे मेरे बच्चे को दे दो। मैं अपने बच्चे से दूर नहीं रह सकती।
खबरदार, जो तूने इस बच्चे को अपना कहा तो अब से ये बच्चा मेरा है और तू सिर्फ़ इस घर की नौकरानी है, नौकरानी। देख चिड़िया, तेरा काम पूरा हुआ, अब से तू इस घर के काम काज को संभाल और खुश रह। भूल जा कि ये बच्चा तेरा है, इसी में तेरी भलाई है।
टुनटुनी घुट घुट कर उस घर में नौकरानी की तरह ज़िंदगी काटने लगती है। एक दिन सुंदरी टीवी देख रही थी और वहीं टुनटुनी घर में साफ़ सफ़ाई का काम कर रही थी। तभी टीवी पर एक न्यूज़ आ रही थी।
अगर कहीं भी किसी भी चिड़िया पर कोई जुल्म कर रहा है या किसी भी चिड़िया को अपने ऊपर हो रहे अत्याचार की शिकायत करनी है तो वो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर फोन कर सकती है।
टुनटुनी जल्दी से एक पेपर पे वो नंबर नोट कर लेती है तभी।
ए टुनटुनी, जल्दी जाकर मेरे कपड़े प्रेस कर दे, मुझे सेठ जी के साथ शॉपिंग के लिए बाहर जाना है। अब जल्दी जा, मेरा मुँह मत देख।
फिर थोड़ी देर बाद कड़कनाथ सेठ अपनी पत्नी सुंदरी कौवी के साथ बाहर चला जाता है। तभी मौका देखकर टुनटुनी फ़ोन से वो नंबर मिलाती है।
हेलो, प्लीज़ प्लीज़ मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे बचा लीजिए, मेरे बच्चे को बचा लीजिए।
देखो बेटा, मैं पक्षी मंच की अध्यक्ष हूँ और हमेशा चिड़िया के ऊपर हो रहे अत्याचार के विरुद्ध खड़ी रहती हूँ। मुझे पूरी बात बताओ, क्या बात है?
उसके बाद टुनटुनी हरी तोती को सारी बातें बताती है।
मैं इन लोगों को छोड़ूँगी नहीं और तुम जल्दी से अपना एड्रेस बताओ। हम अभी पहुँच रहे हैं, तुम चिंता मत करो, अब यह लोग नहीं बचेंगे।
तभी वहाँ पर सुंदरी कौवी और कड़कनाथ सेठ आ जाते हैं।
ए चिड़िया, किससे बात कर रही थी?
अब तुम लोगों को अपने किए की सजा मिलेगी। तुमने मेरे साथ आज तक जो भी किया है, आज मैं सबको बताऊँगी। ये बच्चा तुम्हारा नहीं बल्कि मेरा है।
वो लोग यहाँ पहुँचे उससे पहले ही हमें कुछ करना होगा।
उसके बाद सेठ और सेठानी दोनों मिलकर टुनटुनी को खूब मारते हैं और उसका हाथ पैर बांधकर स्टोर रूम में बंद कर देते हैं। तभी घर की डोर बेल बजती है और हरी तोती अपने साथ पुलिस को लेकर वहाँ पर पहुँचती है।
अच्छा, तो तुम ही हो कड़कनाथ सेठ। टुनटुनी कहाँ है?
टुनटुनी? कौन टुनटुनी? यहाँ पर तो कोई टुनटुनी नहीं है।
अच्छा, फिर ये बच्चा किसका है? तुम्हारी उम्र देखकर तो नहीं लगता कि ये बच्चा तुम्हारा है। मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रहा है। इंस्पेक्टर, आप जल्दी से पूरे घर की तलाशी लीजिए, ये लोग जरूर हमसे कुछ छुपा रहे हैं।
कुछ देर बाद पुलिस को टुनटुनी स्टोर रूम में बंद हुई मिल जाती है। वो टुनटुनी को वहाँ से उठाकर बाहर लाते हैं।
अच्छा हुआ मैडम आप आ गई, वरना ये लोग आज मुझे जान से मार डालते। मैडम ये बच्चा मेरा है, मुझे मेरा बच्चा दिला दीजिए।
टुनटुनी, तुम्हारे साथ अब कुछ भी गलत नहीं होगा। तुम्हें तुम्हारा बच्चा भी मिलेगा और तुम्हारा हक भी।
उसके बाद हरी तोती कड़कनाथ सेठ से कहती है,
कड़कनाथ सेठ, तुम्हारे पास शहर में भी एक कोठी है ना? वो कोठी अब तुम टुनटुनी के नाम करोगे?
पुलिस और हरी तोती के डर से कड़कनाथ सेठ अपना घर टुनटुनी के नाम कर देता है। कड़कनाथ सेठ और सुंदरी को पुलिस पकड़कर जेल में बंद कर देती है।
मैडम मुझे मेरा बच्चा घर दोनों मिल गया, लेकिन मैं इतने बड़े शहर के जंगल में अकेले बच्चे को लेकर कैसे रहूँगी?
चिंता मत करो टुनटुनी, वहीं पास ही मेरा एनजीओ है। तुम मेरे एनजीओ में अब से काम करोगी और अपना और अपने बच्चे का भविष्य सुंदर बनाओगी।
टुनटुनी शहर के जंगल में हँसी खुशी अपना जीवन बिताने लगती है। इधर टुनटुनी की सौतेली माँ और सेठ और उसकी पत्नी को सात साल की सजा मिल जाती है। सुंदरवन के जंगल में टूनी चिड़िया अपनी बहू टुनटुनी चिड़िया के साथ रहती थी। टुनटुनी चिड़िया का पति बंटी कबूतर शहर के जंगल में काम करता था। टूनी चिड़िया के घर से कुछ ही दूरी पर कालू कौए का अंगूर का बगीचा था। बगीचे में बहुत सारे अंगूर पक चुके थे। अंगूर की मीठी मीठी खुशबू से सारे पक्षियों के मुँह में पानी आ जाता था। एक दिन दोनों सास बहू अपने घोंसले के बाहर बैठी ठंडी ठंडी हवा का आनंद ले रही थी। तभी अंगूर की मीठी खुशबू आती है।
माँ जी, अंगूर की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। जी करता है अभी जाऊँ और तोड़कर अंगूर खा लूँ।
हाँ बहू, मन तो मेरा भी अंगूर खाने को कर रहा है, पर तू देख रही है ना कालू कौवा किस तरह अपने बगीचे की रखवाली कर रहा है। अगर हम अभी अंगूर तोड़ने गए तो पकड़े जाएँगे। रात होने का इंतजार करते हैं, जब कालू कौवा सो जाएगा तो हम लोग अंगूर चुरा लेंगे।
लेकिन माँ जी, मेरा मन तो अभी अंगूर खाने का हो रहा है। आप ऐसा करिए, कालू कौए को किसी बहाने से यहाँ बुला लीजिए और अपनी बातों में उलझाए रखिएगा। तब तक मैं कुछ अंगूर चुरा लूँगी, फिर दोनों आधा आधा बांट कर खा लेंगे।
लेकिन बहू, अंगूर चुराते हुए तू पकड़ी गई तो हमारी बहुत बदनामी होगी।
आप बेकार में डर रही हैं माँ जी, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं यहाँ से जाऊंगी और आप कालू कौवे को बुलाकर अपनी बातों में उलझाए रखिएगा, तब तक उससे बातें करिएगा जब तक मैं वापस ना आ जाऊं।
टूनी चिड़िया टुनटुनी की बात मान लेती है। टुनटुनी के जाते ही टूनी चिड़िया झूठ मूठ कर चिल्लाने लगती है।
अरे अरे अरे, ओ कालू भैया जल्दी यहाँ आओ, मेरे घोंसले में एक सांप घुस आया है, जरा उसे निकाल दो।
टूनी चिड़िया के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर कालू कौवा अपनी बगीचे की रखवाली छोड़कर वहाँ आता है।
क्या हुआ टूनी भाभी, कहाँ है सांप? मैं अभी उसे निकालता हूँ।
हाँ कालू भाई जल्दी आइए, ये देखिए इस पलंग के नीचे सांप घुस आया है।
कालू कौवा सांप को इधर उधर ढूँढने लगता है। उधर टुनटुनी चिड़िया आराम से बहुत सारे अंगूर चुरा लेती है। काफ़ी ढूँढने के बाद भी जब सांप नहीं मिलता, तब कालू कौवा वहाँ से जाने लगता है।
भाभी, लगता है मेरे आने के डर से सांप भाग गया। अगर फिर से कहीं दिखाई दे तो मुझे बुला लेना। अब मैं अपने बगीचे की रखवाली करने जा रहा हूँ, नहीं तो मेरे अंगूर को जंगल के पक्षी चुरा लेंगे।
ऐसा कहकर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद टुनटुनी चिड़िया पकी पकी अंगूर को लेकर घर पहुँच जाती है।
ये लीजिए माँ जी, पके पके रसीले अंगूर।
जी भरकर दोनों सास बहू मिलकर अंगूर खाने लगती हैं।
बहू आज तो अंगूर खाकर मजा ही आ गया।
इस तरह दिन गुजरने लगते हैं। टुनटुनी चिड़िया रोज अंगूर चुरा कर लाती और दोनों सास बहू मिलकर मज़े से खाती। एक दिन कालू कौवे को शक होता है।
अरे रोज रोज मेरे बगीचे से अंगूर कम हो रहे हैं, लगता है कोई इन्हें चुरा रहा है। इसका मुझे पता लगाना पड़ेगा। आज मैं किसी कीमत पर अपने बगीचे को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा।
दोपहर होने पर टूनी चिड़िया फिर से कालू कौवे को बुलाने लगती है, लेकिन कालू नहीं आता। दोनों सास बहू मन मारकर रह जाती हैं।
टुनटुनी बहू अब क्या करें, ये कालू तो अपने बगीचे से हट ही नहीं रहा है।
कोई बात नहीं माँ जी, दिन में ना सही, हम लोग रात में अंगूर की चोरी करेंगे क्योंकि उस समय कालू कौवा सो जाएगा।
ऐसा सोचकर दोनों रात में चोरी करने का प्लान बनाती हैं। उधर कालू कौवा अपने अंगूर के बगीचे में जाल बिछा देता है। रात में वो दोनों अंगूर चुराने के लिए जाती हैं और जल्दी जल्दी अंगूर को चुराने लगती हैं। वो दोनों बगीचे में बिछाए हुए जाल में फंस जाती हैं।
माँ जी ये क्या हुआ? हम लोग तो जाल में फंस गए। अब सवेरे ही सब पक्षियों को पता चल जाएगा कि हम लोगों ने ही अंगूर चुराए थे।
तभी कालू कौवा वहाँ आ जाता है और कालू कौवा ज़ोर ज़ोर से चोर चोर चिल्लाने लगता है।
कालू भैया धीरे धीरे बोलिए, सारे पक्षी सुन लेंगे, हमारी बहुत बदनामी होगी।
लेकिन तुम दोनों की वजह से मेरा बहुत नुकसान हुआ है।
कालू भैया, मैं तुम्हारा सारा नुकसान भर दूंगी, बस हम लोगों को छोड़ दो, पड़ोसी होने के नाते।
कालू कौवा उन दोनों को छोड़ देता है। उस दिन के बाद से वो दोनों अंगूर को चुराना छोड़ देती है।